NEET 2024 की परीक्षा रद्द कर दोबारा परीक्षा कराने सहित अन्य मांगों को लेकर दायर याचिका पर supreme court ने nta को नोटिस जारी कर दो हफ्तों में जवाब मांगा है। साथ ही ग्रेस मार्क्स को लेकर दायर याचिका पर सुनवाई के दरमियान nta ने supreme court को बताया कि जिन एक छात्रों को ग्रेस मार्क्स दिया गया, उन्हें दोबारा परीक्षा देनी होगी। इस परीक्षा का आयोजन 23 जून को होगा, जिसका रिजल्ट 30 जून को घोषित किया जाएगा। साथ ही इस मामले में कोर्ट 8 जुलाई को अगली सुनवाई करेगा। वहीं इस मामले में याचिकाकर्ता की वकील संगीता जोशी से Bharat Express के संवाददाता गोपाल कृष्ण ने खास बातचीत की।
हमारे साथ संगीता जोशी हैं, आइए इनसे बात करते हैं। मैम, कोर्ट ने आज क्या कुछ कहा?
देखिए, कोर्ट ने जो पंद्रह सौ छप्पन लोग के उनको जो मार्क्स ग्रेस मार्क्स दे रहे थे उसके लिए उन्होंने बोला है कि उसका री एग्जाम कराया जाए, उसमें ग्रेस मार्क नहीं मिलेंगे, तो अगर उनको एग्जाम देना है तो बच्चे एग्जाम दे सकते हैं। तो हम लोगों ने ये बोला। और बाकी nta का ये कहना था कि और स्टेट के जो बच्चे हैं जैसे पंजाब एंड हरियाणा, एमपी, ये इफेक्टेड नहीं है। तो चूंकि मेरी याचिकाकर्ता जो है, जो आईए हमने लगाया है रिलीफ के लिए, तो वो चंडीगढ़ की है, पंजाब एंड हरियाणा साइड से भी काफी बच्चे हैं जो अफेक्टेड है। तो उन्होंने फिर वो nta ने स्टेट को नहीं लिखवाया कि भाई वो।
लेकिन इसका रैंकिंग कैसे तय होगा?
देखिए, रैंकिंग तय करना, ये पूरा ये लिटिगेशन बहुत ज्यादा पेचीदा हो चुका है आज की डेट में, और nta अपनी लगातार सफाइयां दे रहा है, लेकिन वो बच नहीं सकता जिस तरह से उन्होंने बच्चों के साथ में किया है। तो हमने भी एक एक पॉइंट वहां पर जज के सामने रखा है, और चूंकि जो बच्चे नहीं भी आए हैं वो भी आ सकते हैं, और आठ तारीख को जब आठ जुलाई को हमारा कोर्ट भी ओपन होगा तो उस दिन भी सुनवाई है, तो उस दिन हम चूंकि चीफ भी आ चुके होंगे तो हम इसको बहुत अच्छे तरीके से देख पाएंगे।
supreme court ने कहा है कि हम काउंसलिंग पर रोक नहीं लगाएंगे, लेकिन कोर्ट ने कहा है कि चूंकि 30 जून को रिजल्ट आ जाएगा, 6 जुलाई से काउंसलिंग शुरू हो जाएगी, इसलिए चिंता करने की कोई बात नहीं।
देखिए, काउंसलिंग पे रोक इसलिए नहीं लगा सकते क्योंकि जो बच्चे एक्चुअल में जिन्हों जिनका रैंकिंग आई है, जिनका परसेंटेज है, तो और दूसरा ये जो लिटिगेशन चल रहा है ये प्रूव भी नहीं हुआ है, तो इसमें जांच कमेटी भी बनेगी। अभी बहुत चीजें बहुत चीजें सामने आएंगी और इसमें जो दोषी होंगे वो भी आगे आएंगे कि क्यों लेट हुआ पेपर।
Bharat Express के लिए कैमरा पर्सन मनु के साथ गोपाल कृष्ण।